हेलो बच्चों, welcome back to our channel easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए Class 8 की Science Subject की Worksheet No 11. बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet में बच्चों हमें मेटल की डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ बताई गई हैं, जैसे सोनोरस। सोनोरस क्या होता है? अगर उस पर हम कोई चीज़ मारते हैं, यानी मेटल से बनी हुई किसी चीज़ पर हम और किसी चीज़ से चोट करते हैं तो क्या वह घंटी की तरह बजेगी? उसे हम कहते हैं सोनोरस प्रॉपर्टी। नेक्स्ट है कंडक्टर या इंसुलेटर। वह प्रॉपर्टी कि वह करंट को अपने से पार होने देगा या नहीं होने देंगे, उसको हम बोलते हैं कंडक्टर या फिर इंसुलेटर। जो करंट को अपने से पार होने देंगे उन्हें हम कंडक्टर बोलेंगे, और जो करंट को पार नहीं होने देंगे उन्हें हम इंसुलेटर बोलेंगे। यहाँ बच्चों इसके बारे में एक्सप्लेनेशन दी गई है, उससे आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ पे बच्चों आप देखेंगे दो चीज़ दिखाई गई हैं। एक सर्किट दिखाया गया है, इसमें एक बल्ब है, एक सेल है, ए और बी दो पॉइंट्स है, उसके बीच में एक जॉइंट है जहाँ पर हमें अलग अलग चीज़ें लगाकर देखनी है। सबसे पहले हमें यहाँ पे लगा के देखना है कि अगर यहाँ ए और बी के बीच में आयरन नेल लगाते हैं तो क्या वह बल्ब जलेगा? तो बच्चों हाँ, वह बल्ब जलेगा, क्योंकि आयरन नेल एक कंडक्टर है, वह करंट को अपने से पास होने देगा। नेक्स्ट है कोल। अगर हम ए और बी के बीच में कोल लगा देते हैं तो क्या वह बल्ब जलेगा? नहीं, यह बल्ब नहीं जलेगा क्योंकि कोल एक कंडक्टर नहीं है, वह एक इंसुलेटर है। नेक्स्ट है एल्यूमिनियम वायर। क्या ए और बी के बीच में एल्यूमिनियम वायर लगाने से बल्ब जलेगा? तो हाँ बच्चों, एल्यूमिनियम वायर लगाने से भी बल्ब जलेगा। सिमिलरली कॉपर वायर लगाने से भी आपका बल्ब जलेगा। तो In चारों में से फर्स्ट का true, second false, third true, fourth भी ट्रू। इसके बाद बच्चों हम डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स पर चलते हैं। इस Worksheet में पांच क्वेश्चंस दिए गए हैं। चलिए देखते हैं In क्वेश्चंस के आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन है, the cooking pan is made of iron while its handle is covered with wood, why? तो इसका आंसर आप लिख सकते हैं बच्चों, iron is a good conductor of heat and wood is a bad conductor of heat. Pan made of heat helps in transferring the heat to food easily, whereas wood saves our hand from burning by reducing the heat transferred. बच्चों आयरन जो होता है वह हीट का गुड कंडक्टर होता है, जिससे हीट जल्दी ट्रांसफ़र होती है, और वुड जो होता है वह बैड कंडक्टर होता है, जिससे हीट आराम से या फिर कम हीट ट्रांसफ़र हो पाती है। जब पैन लोहे का बना होता है तो वह खाने तक गर्मी जल्दी पहुंचा देता है, जिससे खाना जल्दी पकता है। और लकड़ी जो होती है वह गर्मी को हमारे हाथ तक देर से पहुंचाता है, जिससे हमारा हाथ जलने से बच जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did she scream on touching the metal spatula?
बच्चों, हमारे ऊपर डिस्क्रिप्शन में बताया गया था कि उन्होंने तवे पर चम्मच छोड़ दी थी और दरवाज़ा खोलने चले गए थे। जब वापस आकर तवे से चम्मच को उठाया तो वह एकदम से चीख उठी। अब यहाँ पे पूछा गया वह चीखी क्यों, तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, she screamed because the spoon got heated when left in the pan and burnt her hand. वह इसलिए चिल्लाई क्योंकि जो स्पून पैन में छोड़ दी गई थी वह गर्म हो गई थी और उसने उनका हाथ जला दिया। Next question, what are conductors of heat and electricity. तो इसका आंसर आप लिखेंगे बच्चों, कंडक्टर्स ऑफ हीट क्या होते हैं? Materials which can transfer heat from hot region to colder region are known as conductor of heat. यानी वह चीज़ें जो गर्मी को गर्म इलाके से ठंडे इलाके तक पहुंचा सके उन्हें हम गर्मी के कंडक्टर कहते हैं। नेक्स्ट है conductors of electricity. Material which can transfer electricity from one end to another. यानी वह मटेरियल जो बिजली को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचा सके उन्हें हम कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। Next write any three use of metals. तो इसका आंसर आप लिख सकते हो, use of metals are metals are used to make vehicles for transport, used as conductors to transfer electricity, used to make utensils for cooking food. Next question है बच्चों, true false. Mark true or false based on properties of the given material in the table. Indicate whether the substance is metal or non metal. यहाँ पे बच्चों हमें पांच चीज़ें बताई गई हैं, अलग अलग मटेरियल बताए गए हैं, उसके बाद उनकी अलग अलग प्रॉपर्टीज है, shine, malleability, ductility, sonorous, conductor of heat, conductor of electricity और फिर वो मेटल है या नहीं है। बच्चों इसमें मेलिएबिलिटी क्या होता है, यानी उसे हम पिघलाकर कुछ बना सकते हैं नहीं बना सकते। सोनोरसिटी आपको पता ही है बच्चों क्या होता है कि वो घंटी की तरह बजेगा या नहीं बजेगा किसी चोट खाने पर। डक्टिलिटी बच्चों क्या होता है, क्या आप उसे खींचकर एक तार बना सकते हैं नहीं बना सकते। शाइन, शाइन मतलब उसमें चमक आती है नहीं आती। इसके अलावा बच्चों conductor of heat and conductor of electricity आपको पता ही है। तो देखते हैं यहाँ बच्चों टिक का मतलब है कि उसमें वो प्रॉपर्टीज़ हैं और क्रॉस का मतलब है कि उसमें वो प्रॉपर्टीज़ नहीं हैं। आप बच्चों ध्यान से देखेंगे तो फर्स्ट टू मटेरियल्स जो हैं उनमें सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं क्योंकि वह मेटल्स होते हैं, और उसमें लास्ट फील्ड में आप लिखेंगे मेटल्स दोनों के लिए। थर्ड एंड फोर्थ मटेरियल्स में बच्चों ये कोई भी प्रॉपर्टीज़ नहीं होती क्योंकि ये दोनों नॉन मेटल्स होते हैं। तो यहाँ पे आप सब में क्रॉस लगा देंगे और लास्ट में नॉन मेटल लिख देंगे। सिमिलरली फिफ्थ के हर एक पार्ट में आप टिक लगा दें क्योंकि वह भी एक मेटल है, उसमें भी सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, और इसमें फिर आप लास्ट पार्ट में लिख देंगे मेटल। बच्चों ये हमारे Worksheet का लास्ट क्वेश्चन था। इसी के साथ हमारा Worksheet यहाँ पर कंप्लीट होती है। I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे।
और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.